सीधा रुख कर रहे हैं। सुखदेव गोगामेड़ी हत्याकांड से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर सामने आई है। हरियाणा के महेंद्रगढ़ का रहने वाला बताया जा रहा है एक हत्यारा। गांव दोंगड़ा के नितिन फौजी का इस अपडेट में सामने आया है नाम। दरअसल सुखदेव गोगामेड़ी हत्याकांड से जुड़ी हुई ये बड़ी जानकारी साझा कर रही है कि हरियाणा के महेंद्रगढ़ का बताया जा रहा है हत्यारा। तो बता दें कि राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना के प्रमुख सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या से हालांकि पूरे राजस्थान में बवाल मचा हुआ है। अब एक अपडेट जो है इस खबर पर यह आ गया है। हालांकि लोगों में आज भी रोष है और इसी के चलते पूरा राजस्थान बंद है। तो सुखदेव गोगामेड़ी हत्याकांड से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर सामने आ रही है। हरियाणा के महेंद्रगढ़ का रहने वाला बताया जा रहा है हत्यारा। गांव दोंगड़ा के नितिन फौजी का नाम जो है वो सामने आया है। तो हत्यारों में एक नाम जो है वो अब सामने आया है। नितिन फौजी का जो नाम है वो सामने आया है। हालांकि इसी के चलते लोगों में काफी ज्यादा रोष भी है और राजस्थान भी बंद है। हालांकि ये भी जानकारी दे दी कि पुलिस ने कुछ हथियारों की पहचान जरूर कर ली है। पुलिस की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि जल्द ही तमाम जितने भी हत्यारे हैं उन्हें अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो पूरे राजस्थान में दहशत का माहौल भी देखा गया, लेकिन इस बीच इस हत्याकांड से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर सामने आई है। हरियाणा के महेंद्रगढ़ का रहने वाला बताया जा रहा एक हत्यारा, और ये जो हत्यारा बताया जा रहा है वो नितिन फौजी है, जिसका नाम सामने आया है। और मेरे सहयोगी उमादत्त जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। उमादत्त, ये जो हत्याकांड का जो अपडेट सामने आया है, अब नितिन फौजी का नाम भी सामने आ गया है। अभी फिलहाल वहां पर कैसी तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, क्योंकि ये जब खबर सामने आई उसके बाद पूरे राजस्थान में दहशत का माहौल देखा गया।
देखिए जी, मैं आपको बता दूं कि महेंद्रगढ़ जिले के गांव दोंगड़ा गांव गांव है, इसमें फिलहाल हम मौजूद हैं। गांव ग्रामीणों में भी एक भय का माहौल बना हुआ है कि नितिन फौजी पांच साल पहले आर्मी में भर्ती हुआ था।
हम्म
उसके बाद ग्रामीणों का कहना है कि इस प्रकार का जो इसका जो ग्राउंड है ये साफ है, इसमें अब अब तक इसके खिलाफ किसी भी प्रकार की कोई इस प्रकार की कोई बातें नहीं सुनने में आई थी, जिसको लेकर ग्रामीणों में भी भय का माहौल बना हुआ है।
हम्म चलिए, बहुत शुक्रिया जानकारी देने के लिए। तो सुखदेव गोगामेड़ी हत्याकांड से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल हरियाणा के महेंद्रगढ़ का रहने वाला बताया जा रहा है एक हत्यारा। तो गांव दोंगड़ा के नितिन फौजी का जो नाम है वो इस हत्याकांड में सामने आया है।
और न्यूज़ रूम से मेरे सहयोगी हितेंद्र जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। हितेंद्र, अब इस हत्याकांड में एक अपडेट सामने आ गया है, नितिन फौजी का नाम सामने आया है। अभी फिलहाल क्या कुछ अपडेट्स हैं आपके पास, जानकारी?
बिल्कुल साधना, ये मामला अब काफी तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि राजपूत समाज के एक बड़े नेता सुखदेव सिंह गोगामेड़ी, उनकी कल हत्या हुई है और जिस तरह से इस हत्या की वारदात को अंजाम दिया गया है, सरेआम घर में घुस करके उन पर गोलियां बरसाई गई हैं, करीब एक दर्जन से भी ज्यादा फायर उन पर किए गए हैं और उसके बाद अब ये मामला तूल पकड़ रहा है और हरियाणा कनेक्शन भी इस मामले में सामने आया। जैसे कि अभी तक आपने बताया कि हरियाणा के महेंद्रगढ़ का एक फौजी जिसका नाम नितिन है, उस, उसको भी इस मामले में पहचान हुई है, इस तरह की जानकारी सामने आ रही है। एक आरोपी, एक हत्यारे के रूप में उनकी पहचान हुई और जैसे ही ये पहचान होती है इस मामले में, हालांकि पहले से ही राजस्थान के डीजीपी ने हरियाणा के डीजीपी की मदद मांग ली थी ताकि आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ा जा सके, हत्यारों को जल्द से जल्द पकड़ा जा सके। इसके लिए हरियाणा पुलिस के पहले ही आ, मदद जो है वो मांगी गई थी राजस्थान पुलिस की तरफ से और अब ये देखने वाली बात होगी कि किस तरह से इन आरोपियों को गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन इस मामले में जो अब ये नया कनेक्शन जो सामने आया है हरियाणा के महेंद्रगढ़ से, वो अपने आप में कई बड़ी बातें जो है वो सामने आती हैं इस बात से, क्योंकि संपत नेहरा, गैंगस्टर संपत नेहरा और जिस तरह से लॉरेंस बिश्नोई गैंग चलता है, विदेश से चलता है, विदेश से यहाँ पर जो इस तरह के गुर्गे हैं उनको कमांड दी जाती है, इस तरह की वारदातों को अंजाम दिया जाता है।
हम्म।
तो अपने आप में ये जो पूरा नेटवर्क है इनका गैंगस्टर्स का और इस तरह के जो एक तरह से गुंडे या गैंगस्टर्स हैं जो, उनका जो पूरा ग्रुप है या जो एक गैंग है वो किस तरह से चलता है, उसको लेकर के एक बार फिर से सवाल खड़े होंगे कानून व्यवस्था को लेकर के।
हम्म। हम्म।
जिस तरह से घर में घुस करके इस वारदात को अंजाम दिया गया, घर में घुस करके ताबड़तोड़ गोलियां बरसाई गई हैं और अब इस मामले में एक फौजी का नाम सामने आया जो कि हरियाणा के महेंद्रगढ़ का रहने वाला है, गांव दोंगड़ा का बताया जा रहा है कि वो भी इस हत्या में शामिल था, एक हत्यारा वही था और दो हत्यारों की पहचान इस मामले में हुई है। दोनों की गिरफ्तारी के लिए प्रयास भी लगातार किए जा रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो राजपूत समाज में काफी आक्रोश देखने को मिल रहा है। राजपूत समाज के लोग सड़कों पर रात भी उतर आए थे और कई जगहों पर हुड़दंग भी देखने को मिला, तोड़फोड़ भी की गई।
बिल्कुल।
लेकिन उसके बाद आज राजस्थान बंद का आह्वान किया गया है और हरियाणा में भी महेंद्रगढ़ के कुछ हिस्सों में भी इस तरह की जानकारी है कि वहां पर भी बंद बुलाया गया है। तो ऐसे में लगातार आक्रोश देखने को मिल रहा है, कड़ी सजा की मांग की जा रही है आरोपियों के लिए।
हम्म। हम्म।
तो वहीं दूसरी तरफ जो है वो अब इस मामले में, पूरे मामले में हरियाणा का कनेक्शन भी सामने आया। लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि किस तरह से इन आरोपियों को पकड़ा जाता है, कब तक पकड़ा जाता है और क्या कुछ आगे इस पूरे मामले में रहने वाला है। क्योंकि राजपूत समाज में जिस तरह का आक्रोश है, जिस तरह के विरोध प्रदर्शन और जिस तरह से बंद का असर भी देखने को मिल रहा है राजस्थान में, तो उससे अब ये सियासी पारा जो है वो काफी हाई होता हुआ नजर आ रहा है।
बिल्कुल हितेंद्र, आपने सही कहा, क्योंकि देखिए राजपूत समाज में एक रोष जो है वो आ, हम देख भी पा रहे हैं, राजस्थान भी बंद है और दहशत का माहौल भी है, लेकिन डीजीपी की तरफ से ये जरूर कहा जा रहा है कि आप लोग शांति बनाए रखिए, जितने भी हत्यारे हैं हम उन्हें अरेस्ट कर लेंगे।
और
लेकिन सवाल यहाँ ऐसे यहाँ में ऐसे में ये उठता है कि क्या इस पूरे हत्याकांड का कोई कनेक्शन हरियाणा से भी हो सकता है?
बिल्कुल, अब साफ तौर पर दिखाई दे रहा है, साफ तौर पर समझ आ रहा है। अगर हत्यारोपी महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं तो हरियाणा कनेक्शन तो जुड़ ही गया है और संपत नेहरा गैंगस्टर, हरियाणा के बड़ा गैंगस्टर और लॉरेंस बिश्नोई, ये जो पूरा इस तरह से एक गैंगवॉर जो चलता है उस उसी से संबंधित कहीं ना कहीं माना जा रहा है। आनंदपाल सिंह गुज्जर की जो हत्या का मामला सामने आया था पंजाब में, आनंदपाल की हत्या की गई थी, उसके बाद जिस तरह से सुखदेव सिंह गोगामेड़ी ने वहां पर विरोध प्रदर्शन जो चला तो उसमें अहम भूमिका निभाई थी। उसके बाद ही लॉरेंस बिश्नोई गैंग की तरफ से सुखदेव सिंह गोगामेड़ी को धमकी दी गई थी और अब ऐसे में जिम्मेदारी भी ली गई है उसी ग्रुप की तरफ से, उसी गैंग की तरफ से जिम्मेदारी भी ली गई है। तो ये इस पूरे मामले में अब कहीं ना कहीं जांच जो है वो पुलिस की तरफ से की जा रही है, डीजीपी की तरफ से अपील की जा रही है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है यहाँ पर, क्योंकि अभी हाल ही में चुनाव संपन्न हुए हैं राजस्थान में, चुनाव परिणाम तीन तारीख को आए हैं और उसके बाद कल इस तरह की बड़ी वारदात हो जाना अपने आप में कई तरह के सवाल खड़े करती है।
हम्म बिल्कुल।
और क्योंकि अभी तक सरकार का भी गठन नहीं हुआ है राजस्थान में, तो कई तरह की चुनौतियां ऐसे मौके पर होती हैं। लेकिन अब राजस्थान की जो पुलिस है, राजस्थान का जो प्रशासन है, वो इस पूरे मामले में सख्ती से आगे काम करता हुआ नजर आ रहा है। और जिस तरीके से अब जो खबर सामने आई है कि आरोपियों की पहचान कर ली गई है, तो जल्द ही ये भी खबर सामने आई कि, कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, क्योंकि नजदीकी जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों की पुलिस को इन्फॉर्म किया गया है, सभी राज्यों की पुलिस को अलर्ट किया गया है ताकि हत्यारोपियों को जल्द से जल्द पकड़ा जा सके, क्योंकि ये बहुत ही हाई प्रोफाइल मामला बन गया है। जिस तरह से केंद्रीय मंत्रियों तक इस पूरे मामले को लेकर के डीजीपी से भी बात की गई है और शोक भी जताया गया है, तो अपने आप में मामला बेहद संजीदा हो जाता है। और राजपूत समाज के लोग जिस तरह से सड़कों पर हैं, आक्रोशित हैं, आज राजस्थान बंद का भी आह्वान किया गया, उसका असर भी देखने को मिल रहा है। तो अब ये देखने वाली बात होगी कि ये मामला किस ओर करवट लेता है और कब तक आरोपियों को गिरफ्तार किया जाता है।
बिल्कुल जितेंद्र, देखने वाली बात होगी क्योंकि देखिए सवाल जो है वो यहाँ पर कई खड़े हो रहे हैं। आ, सवाल ये भी है, आ, प्रशासन पर सवाल खड़ा हो रहा है क्योंकि चंद मिनटों की कहानी है और इधर नवीन शेखावत का नाम भी सामने आया, लेकिन ये भी बड़ी बात है कि सुखदेव और नवीन शेखावत जो है वो एक दूसरे को जानते थे, तो बिना एंट्री, बिना चेकिंग की एंट्री होना ये भी बड़ी बात हो जाती है। बहुत शुक्रिया हितेंद्र जानकारी देने के लिए।
नितिन फौजी मेरे क्षेत्र से दोहड़ा गांव जाट से आता है और ये मामला राजस्थान पुलिस का है। राजस्थान पुलिस इसकी तस्दीक कर रही है। जैसे ही हमारी कोई हमें इमदाद मांगेंगे, मैं तुरंत मौके पर जाकर उसकी इमदाद करूंगा और पुलिस अधीक्षक के आदेश अनुसार जो भी मेरे से बने बनेगी और होगा मैं सहयोग करूंगा राजस्थान पुलिस का। जैसे भी होगा मैं आपको बता दूंगा।